Hello and what's up guys, आपका स्वागत है एक और नए वीडियो लेक्चर में। इस वीडियो लेक्चर में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया में PREAMBLE टॉपिक के ऊपर। तो बिना देरी वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम लोग वीडियो में देखेंगे कि PREAMBLE का मीनिंग और पर्पस क्या है, आखिर PREAMBLE हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में डाला ही क्यों गया है। फिर उसके बाद हम लोग डिस्कस करेंगे क्या ये पार्ट है हमारे कॉन्स्टिट्यूशन का, ठीक है। और लास्ट में डिस्कस करेंगे क्या PREAMBLE को अमेंड किया जा सकता है, कहने का मतलब क्या इसमें मॉडिफिकेशन किए जा सकते हैं कि नहीं। ये तीनों ही क्वेश्चंस आपके जुडिशियल एग्जाम्स के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट हैं, तो ध्यान से सुनिएगा लेक्चर को। बाकी अगर इस लेक्चर की आपको नोट्स चाहिए तो वो डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक से आप बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट डाउनलोड कर सकते हो। तो शुरू करते हैं। सबसे पहले meaning and purpose of PREAMBLE, कहने का मतलब कि PREAMBLE कॉन्स्टिट्यूशन में क्या पर्पस प्ले करता है, क्यों है कॉन्स्टिट्यूशन का हिस्सा ये, इस पर थोड़ा डिस्कशन करते हैं। तो नोट्स तो देखिए जो ये लिखा हुआ है सामने, ये नोट्स आपको मैं दे ही रहा हूँ डिस्क्रिप्शन में, तो आप पढ़ लीजिएगा। मैं आपको यहाँ पे इस नोट्स में जो जो लिखा है उसका मतलब समझाता हूँ। तो meaning and purpose of PREAMBLE, आपने कभी ना कभी लाइफ में कोई ना कोई किताब तो पढ़ी ही होगी, है ना। मतलब ऑब्वियसली बात है, आप LLB के Student हो, आपने स्कूल में कितनी किताबें पढ़ी होंगी, कोर्स की भी, कोर्स के बाहर की भी। तो आपने एक चीज़ नोटिस किया होगा, हर प्रियम, हर सॉरी हर बुक में सबसे पहला पन्ना या फिर kind of one of the first pages जो होता है वो क्या होता है, उस किताब का प्रीफेस होता है। वहाँ पर बुक्स की शुरुआत में आपको अक्सर क्या देखने को मिलता है, इंट्रोडक्शन, इंट्रोडक्शन से भी पहले प्रीफेस देखने को मिलता है। और प्रीफेस में क्या होता है, बेसिकली ऑथर जिसने भी उस किताब को लिखा है, जैसे आप जो भी किताब पढ़ रहे हो, तो उस किताब को जिस ऑथर ने लिखा है, प्रीफेस में वो ऑथर ये बताता है कि इस किताब के थ्रू वो क्या चीज़ें अचीव करना चाहता है, इस किताब के थ्रू वो आपको क्या नॉलेज शेयर करना चाहता है, क्या सिखाना चाहता है, क्या बात एक्सप्रेस करना चाहता है। वो अपने प्रीफेस में ऑब्जेक्टिव्स और पर्पस उस किताब के लेट डाउन करता है, ठीक है। प्रीफेस आई थिंक आप सबने देखा ही होगा। PREAMBLE जो है कॉन्स्टिट्यूशन का, वो भी काइंड ऑफ एक इंट्रोडक्शन और प्रीफेस के जैसा ही काम करता है। ये बेसिकली लेट डाउन करता है कि कॉन्स्टिट्यूशन जो हमारा है इसकी लेजिस्लेटिव इंटेंट क्या है। लेजिस्लेटिव इंटेंट कहने का मतलब कि, अ, जैसे बी आर अंबेडकर थे और भी बड़े-बड़े स्कॉलर्स थे, नॉलेजेबल लोग थे जिन्होंने हमारे कॉन्स्टिट्यूशन को बनाया, तो उनकी कुछ इंटेंट रही होगी, है ना। कुछ चीज़ें वो चाहते होंगे कि हमारे कानूनों में, में अचीव हो जाए, कुछ गोल्स अचीव हो जाए, कुछ ऑब्जेक्टिव्स अचीव हो जाए। तो PREAMBLE छोटे में उसी लेजिस्लेटिव इंटेंट को, उसी नीयत को रिप्रेजेंट करता है कि इस कॉन्स्टिट्यूशन से फ्रेमर्स ने जिन्होंने बनाया है हमारे कॉन्स्टिट्यूशन को, वो क्या अचीव करना चाहते हैं, ठीक है। आसान शब्दों में आप इसको इस तरह से भी समझ सकते हो कि ये मेन ऑब्जेक्टिव्स लेट डाउन करता है, यानी कि कौन-कौन से गोल्स हैं जो कि इस कॉन्स्टिट्यूशन संविधान के थ्रू होप्ड हैं कि वो अचीव हो जाएँगे, ठीक है। और अ, कई केसेस में सुप्रीम कोर्ट ने ये भी कहा है, जो कि मैं आपको जजमेंट बता दे रहा हूँ, ये कि हमारा जो कॉन्स्टिट्यूशन का आर्टिकल है, कई आर्टिकल्स हैं, ठीक है, इन आर्टिकल्स का जो इंटरप्रिटेशन है यानी कि उनका जो मतलब है हमेशा PREAMBLE की लाइट में समझना चाहिए, क्योंकि PREAMBLE मोटे तौर पर पूरे ही कॉन्स्टिट्यूशन का अल्टीमेट पर्पस, अल्टीमेट गोल बताता है। तो किसी भी आर्टिकल को जब आप इंटरप्रेट करें, कोर्ट्स इंटरप्रेट करें, तो it should be done in the light of PREAMBLE, ठीक है। I hope आप लोगों को समझ आया होगा यहाँ तक। यही सब बातें जो मैंने आपको बताई, यही सारी बातें ये सामने वर्ड्स में आपको लिखी है, नोट्स डाउनलोड करके आप लोग पढ़ लीजिएगा, ठीक है। यहाँ पे जस्टिस एम हिदायतुल्ला की एक स्टेटमेंट भी है, वो है कि PREAMBLE is the soul of our constitution which lays down the pattern of our political society. कहने का मतलब हिदायतुल्ला ये कहते हैं कि जैसे हमारे शरीर है, दिमाग है, आत्मा है, उसी तरीके से हमारे कॉन्स्टिट्यूशन की जो आत्मा है, जो सोल है, वो PREAMBLE है कहीं ना कहीं, ठीक है। और PREAMBLE से रिलेटेड एक इम्पॉर्टेंट बात ये भी कि पंडित जवाहरलाल नेहरू जो थे, उन्होंने ऑब्जेक्टिव्स रेजोल्यूशन, नाम याद रखिएगा, ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन प्रपोज किया था कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली के, अ, समक्ष, और कॉन्स्टिट्यूशन असेंबली ने उसको रेक्टिफाई किया, जो कि बाद में चल करके बेसिस बना, बेसिक फाउंडेशन बना हमारे इसी PREAMBLE का, जो कि कॉन्स्टिट्यूशन का हिस्सा है, ठीक है। ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन जो पंडित नेहरू ने पेश किया था उसको बाद में रेक्टिफाई किया कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली ने, और यही बेसिस बना हमारे इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के PREAMBLE का, ठीक है। और इसी बहाने चलिए PREAMBLE देख लेते हैं थोड़ा सा, ठीक है। ये PREAMBLE है, तो अब मैं सजेस्ट करूँगा आप लोगों को कि PREAMBLE के जो जो इंपॉर्टेंट कीवर्ड्स हैं वो आप ज़रूर से मेमोराइज करो, क्योंकि इस पर प्रीलिम्स हो या मेंस अक्सर क्वेश्चन आते हैं, आपके आंसर राइटिंग में भी काम आएँगे ये चीज़ें, ये वर्ड्स, और प्रीलिम्स में तो अक्सर पूछा ही जाता है। सबसे पहला ही जो वर्ड है आप नोटिस करोगे PREAMBLE में, वो ये है कि we the people of India, we the people of India. अब ये जो फ्रेज है इससे क्या पता चलता है कि कौन सी अथॉरिटी है, आखिर सोर्स क्या है हमारे कॉन्स्टिट्यूशन का। कहने का मतलब PREAMBLE में तो ऐसे तो कई राइट्स भी लेड डाउन है, आगे हम डिस्कस करेंगे, ऑब्जेक्टिव्स हैं, गोल्स हैं। कौन सी अथॉरिटी है जो कह रही है कि ऑब्जेक्टिव्स अचीव होने चाहिए, कौन सी अथॉरिटी है जो ये राइट्स कन्फर कर रही है हम लोगों को।
पीपल ऑफ इंडिया, ठीक है। हम ही लोग सिटीजन्स ही सिटीजन्स को, मतलब हम लोग ही, हमने खुद ही को ये कॉन्स्टिट्यूशन दिया है। ये सारे राइट्स जो PREAMBLE में भी मेंशन्ड है और अभी देखते हैं, और जो ऑब्जेक्टिव्स ले डाउन कर रहे हैं वो भी, ये सारा कुछ किस अथॉरिटी ने दिया है? हम ही ने दिया है, खुद ही को दिया है। पीपल ही सोर्स है, people of India is the source of constitution और you can say PREAMBLE, ठीक है। और उसके बाद क्या है? Sovereign, socialist, secular, democratic and secure. अब ये जो वर्ड्स हैं, ये जो पांच वर्ड्स हैं आप लोगों के सामने, पहला sovereign, socialist, secular, democratic, republic, ये पांच वर्ड्स ये बताते हैं कि हमारे जो देश की सरकार होगी, गवर्नेंट, गवर्नेंस होगी, उसकी क्या पांच कैरेक्टरिस्टिक्स होंगी। ये पांचों वर्ड PREAMBLE के उसी पॉइंट को इंडिकेट करते हैं, ठीक है। Sovereign, socialist, secular, democratic, republic. I hope आप लोगों को इन पांचों वर्ड्स का मतलब पता होगा, नहीं पता तो मैं मोटे तौर पर बता दे रहा हूँ। सवरेन कहने का मतलब, PREAMBLE ये कहता है कि हमारे देश की जो सरकार है वो सवरेन होनी चाहिए। सवरेन कहने का मतलब वो सुप्रीम अथॉरिटी होनी चाहिए, कोई विदेशी ताकत, कोई फॉरेन पावर या कोई एक्सटर्नल अथॉरिटी जो इस देश के बाहर है, इंडिया के बाहर है, वो उसको कमांड नहीं कर सकती, ऑर्डर नहीं दे सकती। गवर्नेंस जो होगी वो सब सुप्रीम होगी, सुप्रीम अथॉरिटी होगी उसके पास। दूसरा जो वर्ड है सोशलिस्ट। सोशलिस्ट मोटे तौर पर आप ये समझो, सोशलिस्ट कहने का मतलब जो हमारे देश की गवर्नेंस होगी वो इक्वालिटी प्रोड्यूस करेगी। कहने का मतलब लोगों में इकोनॉमिक इक्वालिटी होगी, वेल्थ का डिस्ट्रीब्यूशन इक्वल तरीके से होगा, हर किसी को एम्प्लॉयमेंट के मामले में इक्वालिटी मिलेगी। और बेसिक सेंस में कहना चाहूँ तो जो स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग है लोगों का वो एक जैसा होगा, ठीक है, उसमें अंतर नहीं होगा कि कोई बहुत अमीर है कोई बहुत गरीब है। अब रियलिटी में क्या होता है उसको ना डिस्कस करते हुए हम सोशलिस्ट वर्ड के बारे में कह रहा हूँ कि PREAMBLE चाहता है कि ऐसी गवर्नेंस हो जहाँ सोशलिज्म, ठीक है, इक्वालिटी हो। फिर उसके बाद आ जाता है वर्ड सेकुलर। सेकुलर तो I think आप सबको पता होगा। सेकुलर कहने का मतलब धर्मनिरपेक्ष, यानी कि हमारा जो देश की सरकार होगी, इंडिया होगा, वो कहीं ना कहीं उसका कोई रिलीजन नहीं होगा, हिंदू मुस्लिम कुछ नहीं, हम सब डाइवर्स रिलीजन वाले मिलकर के साथ में रहेंगे। And then there is democracy. Democratic word तो I guess ये भी पता ही होगा आप लोगों को। डेमोक्रेसी कहने का मतलब कि जो लोग हम लोग को गवर्न करेंगे, जो सरकार होगी, उसको हम लोग चुनेंगे, हम लोग, हम लोग पास राइट टू वोट रहेगा और हम लोग जो जिन लोगों को चुनेंगे वही हम पर गवर्न करेंगे, हम पर रूल करेंगे, ठीक है। मेजोरिटी का रूल होगा हर मामले में, जो मेजोरिटी चाहती वो होगा। फिर आ जाता है रिपब्लिक। रिपब्लिक कहने का मतलब सिंपल सा होता है कि जो हेड ऑफ द स्टेट है, यानी कि हमारे देश का, इंडिया का जो हेड होगा वो इलेक्टेड होगा, लोगों द्वारा चुना जाएगा। हमारे देश का हेड कौन है?
प्रेसिडेंट है हमारे देश का। अब आप बोलोगे प्रेसिडेंट का तो इलेक्शन होता नहीं, प्राइम मिनिस्टर का होता है। तो प्रेसिडेंट इलेक्टोरल कॉलेज से चुना जाता है। इनडायरेक्ट वे में हम लोग कह सकते हैं कि सिटीजन्स ही, हम लोग ही प्रेसिडेंट को भी चुनते हैं। डायरेक्टली नहीं चुनते, उसके लिए वोट नहीं करते, पर जो इलेक्टोरल कॉलेज में लोग होते हैं उनको तो हम ही चुने हुए होते हैं वन वे और दी अदर। तो कह सकते हैं कि जो हेड ऑफ द स्टेट है वो चुना हुआ होता है, इलेक्टेड होता है। इसलिए रिपब्लिक भी एक टाइप, एक फीचर कैरेक्टरिस्टिक है हमारी गवर्न गवर्नमेंट का, जो कि PREAMBLE ले डाउन करता है। ठीक है, साथ ही साथ PREAMBLE कई तरीके के राइट्स भी कन्फर करता है हम लोगों के ऊपर, पीपल ऑफ इंडिया के ऊपर। कौन कौन से भाई? पहला है जस्टिस। जस्टिस चार तीन तरीके का, सॉरी, सोशल, इकोनॉमिक और पॉलिटिकल। लिबर्टी किस लेवल पे? पांच तरह की, थॉट, एक्सप्रेशन की, बिलीफ की, फेथ की, वर्शिप की, इक्वालिटी ऑफ स्टेटस, अपॉर्चुनिटी की और to promote them among all. हर मामले स्टेटस की, अपॉर्चुनिटी की, इक्वालिटी, हर मामले में एक तरीके से इक्वालिटी होनी चाहिए। इस तरह के राइट्स भी कंफर करता है। And fraternity ensuring the dignity of individual and unity and integrity of nation. Fraternity भी होनी चाहिए जिससे कि जो इंडिविजुअल है, हर एक व्यक्ति की जो डिग्निटी है वो बनी रहे, साथ ही साथ जो देश में, नेशन में एकता है, यूनिटी है और इंटेग्रिटी है वो भी बरकरार रहे। इस तरह की फ्रेटर्निटी भी, ठीक है। हमारे ये सारे ही राइट्स यहाँ पे याद रखिएगा सिटीजन्स को दिए जा रहे हैं, ना कि ऑल पीपल। ठीक है, सिटीजन्स को ये सारे राइट्स कंफर किए जा रहे हैं। जस्टिस तीन तरीके के, लिबर्टी पांच तरीके की, equality of status and opportunity और fraternity ensuring the dignity of individual and unity integrity of nation. ठीक है, तो ये सारे पॉइंट्स जो मैंने अभी आप लोगों के साथ डिस्कस किए, ये सारी चीज़ें आपको पता होनी चाहिए विद रिगार्ड टू PREAMBLE। अब आगे चलते हैं। आगे है कि सज्जन सिंह का एक केस है जिसमें कि कहा गया कि the PREAMBLE encapsulates the essence of constitution's features. फिर उसका Puttaswamy versus Union of India का भी केस है, जिन्होंने कहा कि PREAMBLE highlights the necessity of ensuring justice, liberty, equality and fraternity for all of its residents. ठीक है, ये पॉइंट तो हमने PREAMBLE में भी देखा, उसको Puttaswamy versus sorry Puttaswamy versus Union of India के केस में एक्सप्रेसली मेंशन किया गया है। ठीक, बाकी आप जरूर इस नोट्स को गो थ्रू करना, हर एक एक पॉइंट मैंने काफ़ी सोच समझ के लिखा है, तो जो बातें मैंने आपको अभी समझाई वो बातें अच्छे से वर्ड्स में भी आपको नोट्स मिल जाएगी, समझ आ जाएगा कि आपको एग्जाम में कैसे लिखना है इसे। अब इस पर डिस्कस करते हैं कि क्या PREAMBLE जो है वो कॉन्स्टिट्यूशन का पार्ट है या नहीं। यानी कि ये कई समय कई केसेस रहे हैं इसके ऊपर जिस पे कि ये क्वेश्चन रहा है कि जो हमारा ये PREAMBLE है इसे कॉन्स्टिट्यूशन का पार्ट माना जाए या नहीं माना जाए।
तो इसमें प्राइमरली तो वैसे तो बहुत से केसेस है, जो दो मेन केसेस है जो मैं आप लोगों को बताना चाहता हूँ वो ये कि पहला है री यूनियन का केस। इसमें सीधे तौर पर यह कह दिया गया था कि जो PREAMBLE है वो कॉन्स्टिट्यूशन का हिस्सा नहीं है, ठीक है। फिर उसके बाद आया था केशवानंद भारती का केस, जिसमें कि ये कहा गया था, आप लोग पढ़ लीजिएगा इसको, इसमें ये कहा गया था कि जो PREAMBLE है पहली बात तो वो पार्ट है कॉन्स्टिट्यूशन का, ठीक है, साथ ही साथ इसकी इंपॉर्टेंस बहुत ज़्यादा है, ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है, ऐसा नहीं है कि सिर्फ पार्ट है, बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है, है ना। और साथ ही साथ ये भी कहा गया था कि PREAMBLE जो है उसको अमेंड भी किया जा सकता है। कहने का मतलब इसमें मॉडिफिकेशन तो किए जा सकते हैं subject to one thing, subject to basic structure of constitution. अब बेसिक स्ट्रक्चर ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन क्या है, अगर आपको पता है तो बहुत अच्छी बात है, वरना मोटे तौर पर ले आप ये समझो कि केशवानंद भारती केस में ये कहा गया कि आप PREAMBLE को अमेंड तो कर सकते हो, मॉडिफिकेशन तो कर सकते हो, पर कॉन्स्टिट्यूशन की कुछ बेसिक बातें, कुछ बेसिक से प्रोविजंस हैं, उसके साथ छेड़छाड़ नहीं होनी चाहिए। अब उस बेसिक स्ट्रक्चर में क्या-क्या चीज़ें आती हैं, ये अपने आप में एक सेपरेट टॉपिक है, डॉक्ट्रिन ऑफ बेसिक स्ट्रक्चर, है ना, केशवानंद भारती केस में ही आया था, तो उसको किनारे रखते हुए वो एक सेपरेट वीडियो कभी बनाऊंगा मैं, तो आप डिटेल में डिस्कस करेंगे। अभी के लिए आप इतना जानो, केशवानंद भारती में बस इतना कहा गया कि PREAMBLE जो है वो कॉन्स्टिट्यूशन का हिस्सा है, बहुत ही इंपॉर्टेंट हिस्सा है, और इसको मॉडिफाई भी किया जा सकता है, अमेंड भी किया जा सकता है, subject to only one thing which is basic structure of our constitution, ठीक है, ये बातें कही गई। और आगे एक सेकेंड, हम्म, केशवानंद भारती सर PREAMBLE इस पर वही जो बातें मैंने आपको कही यहाँ पर नोट्स में आपके अच्छे वर्ड्स में लिखा है, तो ज़रूर पढ़िएगा इसको। एंड, और हाँ, ये एक और इम्पॉर्टेंट पॉइंट है, ये जो तीन वर्ड्स मैंने आपको पांच वर्ड्स डिस्कस किए ना PREAMBLE में, तो उसमें से जो तीन वर्ड्स थे सेकुलर, सोशलिस्ट और इंटेग्रिटी, ये जो तीन वर्ड्स थे ये फोर्टी सेकेंड कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट से आए हैं, याद रखिएगा फोर्टी सेकेंड कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट से PREAMBLE में तीन वर्ड्स इंट्रोड्यूस किए गए। कौन कौन से? सेक्युलर, सोशलिस्ट और इंटेग्रिटी, ठीक है। और इन द ईयर 1976, 1976 में ये अमेंडमेंट आया था, ये बात भी आपको पता होनी चाहिए। तो बस यार इस वीडियो में केवल इतना ही। I hope, uh, मैंने जो PREAMBLE से रिलेटेड आपके साथ पॉइंट डिस्कस किए, उसके लेजिस्लेटिव इंटेंट से लेके जूरिस्प्रूडेंशियल बेसिस से लेके क्यों है कॉन्स्टिट्यूशन में, क्या ये कॉन्स्टिट्यूशन का हिस्सा है या नहीं, और क्या इसे अमेंड किया जा सकता है कि नहीं, PREAMBLE से रिलेटेड सारे ही पॉइंट्स मैंने डिस्कस कर दिए। फिर भी अगर कोई डाउट रह रहा हो आपका तो बेझिझक आप कमेंट सेक्शन में पूछिएगा, I will be happy to help you. बाकी नोट्स मैंने आपको बता ही दिया, डिस्क्रिप्शन में दिए लिंक से आप डाउनलोड कर लीजिएगा, रिवीजन में काफ़ी यूजफुल होती है। बाकी इस वीडियो में केवल इतना ही। Thanks for watching and stay tuned for the next one. Bye bye.